हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं हूं समय और आप देख रहे हो Up2Now चैनल। तो फ्रेंड्स, आज है 17 मई 2020 और 17 मई 2020 से रिलेटेड Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं वो हम आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। और उसके अलावा जो उस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप वीडियो में बने रहे अंत तक। तो बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। Fund of the Funds was first announced in the Union Budget on February 1, 2020 based on the recommendation of which committee? तो इसका मतलब है 1 फरवरी 2020 को केंद्रीय बजट में फंड की घोषणा पहली बार किस समिति की सिफारिशों के आधार पर की गई थी? तो ये जो समिति सिफारिश थी ये थी उपेंद्र कुमार सिन्हा की समिति। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो गया उपेंद्र कुमार सिन्हा। और इसके बारे में डिटेल में देख लेते हैं। Government will set up a fund of funds with corpus of Indian rupees 10,000 crore that will provide equity funding support for MSME, यानी कि micro small and medium enterprises है, तो उसको जो इक्विटी प्रोवाइड करने के लिए गवर्नमेंट ने एक 10,000 करोड़ कॉर्पस का एक फंड ऑफ फंड्स एक सेटअप किया है। और ये जो फंड ऑफ फंड्स है ये जो पहले अनाउंस किया गया था यूनियन जो बजट जो पास हुआ था फरवरी 2020 को, और ये जो रिकमेंडेशन था उपेंद्र कुमार सिन्हा कमेटी का, और ये जो इन्वेस्टमेंट है ये 10,000 करोड़ का होगा और ये बजट में ये स्कीम प्रपोज की गई थी। और the fund is mean to address the problem of shortage in growth capital for MSE. तो जो एमएसएमई की जो कैपिटल ग्रोथ है उसमें अगर शॉर्टेज होती है, शॉर्टेज की प्रॉब्लम होती है, तो ये फंड उसके लिए यूज़ किया जाएगा। और ये स्कीम है जो ये फाइनेंस मिनिस्ट्री से अप्रूवल होगी अप्रैल में, और ये कैबिनेट में अभी अप्रूवल के लिए पेंडिंग है, यानी कि लंबित है अभी। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। The new development bank of the BRICS countries have fully disbursed one billion dollar emergency assistance loan to India to help it contain the spread of COVID-19. Where is the headquarter of the NDB? तो ब्रिक्स देशों के न्यू डेवलपमेंट बैंक ने कोविड नाइन्टीन के प्रसार को रोकने में जो मदद करने के लिए भारत को एक बिलियन डॉलर के आपातकालीन जो सहायता ऋण है उसका पूरा पैसा दे दिया है। तो एनडीबी का मुख्यालय कहाँ है? तो एनडीबी का जो मुख्यालय है वो है संग संघाई में। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो गया संघाई। तो जो Shanghai based new development bank है ब्रिक्स का, और ब्रिक्स की फुल फॉर्म क्या होती है? B for Brazil, R for Russia, I for India, C for China और एस फॉर साउथ अफ्रीका। तो ये आपको याद रखना है ब्रिक्स की फुल फॉर्म। तो ये कंट्री अभी एक बिलियन जो डॉलर इमरजेंसी फंड था इंडिया को लोन का, तो उन्होंने पूरा दे दिया है, जिससे कि वो कोविड नाइन्टीन का प्रसार रोकने में मदद कर सके। और it will reduce human social and economic losses cause by COVID nineteen pandemic. तो कोविड नाइन्टीन जो महामारी है उसकी वजह से आर्थिक, सामाजिक और जो ह्यूमन है, इंसानों को इससे ज़्यादा कम से कम नुकसान हो, उसके लिए सहायता जो प्रोवाइड की वो किसने की है? एनडीबी बैंक ने। और जो इमरजेंसी असिस्टेंस प्रोग्राम लोन है to India was approved by NDB board of director on April तो ये तीस अप्रैल को अप्रूव कर दिया गया है। और एनडीबी के अभी जो प्रेसिडेंट है वो है के वी कामत। और इसकी जो स्थापना है वो हुई थी पंद्रह जुलाई 2014 को। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Who is the director general of food and agriculture organisation यानी कि एफ़ ए ओ तो खाद्य और कृषि संगठन के महानिदेशक कौन है? तो जो एफ़ ए ओ है, उसके महानिदेशक है क्यू डोंग्यू। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो गया क्यू डोंग्यू। तो Qu Dongyu is the F A O's ninth director general. तो ये नौवां डायरेक्टर जनरल है जब से ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना हुई और स्थापना हुई थी अक्टूबर 16 1945 को। और the term of the new director general जो कि किसको सक्सीड करेंगे, इससे पहले थे ब्राज़ील के जोस ग्रेजानियो डा सिल्वा। तो उनको रिप्लेस करेंगे और ये जो इनका कार्यकाल स्टार्ट होगा एक अगस्त 2019 को और ये 31 जुलाई 2023 तक इसके महानिदेशक बने रहेंगे। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Which of the following states has become the first state to regulate the cultivation of crops by telling farmers what to grow as a part of its pilot project? तो निम्नलिखित में से कौन सा राज्य किसानों को अपनी पायलट परियोजना के हिस्से के रूप में विकसित करने के लिए कहकर फ़सलों की खेती को विनियमित करने वाला पहला राज्य बन गया है? तो इसमें जो स्टेट ने क्या किया, एक प्रोजेक्ट चलाया है, पायलट प्रोजेक्ट, और उसके बेस पे वो किसानों को ये कह रहे हैं कि आप ये फसल उगाए और ये फसल ना उगाए। तो इस तरह से ये जो क्रॉप है उसका कल्टीवेशन को रेगुलेट करना चाह रहे हैं। तो ये पायलट प्रोजेक्ट है और ये शुरू किया है तेलंगाना गवर्नमेंट ने। तो इसके अलावा बिहार के बारे में देख रहे हैं तो बिहार की कैपिटल आपको पता है पटना है और यहाँ के अभी मौजूदा जो मुख्यमंत्री है वो है नीतीश कुमार और यहाँ के गवर्नर है फगू चौहान। और जो हरियाणा है उसकी कैपिटल है चंडीगढ़ और यहाँ के जो मुख्यमंत्री है वो है मनोहर लाल खट्टर और यहाँ के जो गवर्नर है वो है सत्यदेव नारायण आर्य। और हरियाणा ने अभी एक जो जल जीवन मिशन है उसके तहत जो ग्रामीण इलाका है उसमें 2022 तक सभी को टेप कनेक्शन देंगे, यानी कि नल का कनेक्शन प्रोवाइड करेंगे। और जो पंजाब है उसने अभी कोविड नाइन्टीन में कोवा पंजाब एक ऐप लॉन्च किया था to fight against the corona virus. तो इसके बारे में डिटेल में देख लेते हैं। तो तेलंगाना जो स्टेट है वो जो फर्स्ट राज्य बन गया है to regulate the cultivation of crops by telling farmers what to grow as a part of its pilot project. तो इसमें किसानों को बताएँगे कि आपको क्या उगाना है और क्या नहीं उगाना है। तो जो तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर है के चंद्रशेखर राव, तो उन्होंने एक स्टेटमेंट इश्यू किया है 12 मई 2020 को, और वो ये कह रहे थे कि जो स्टेट है अभी लिमिट करेंगे ग्रोइंग ऑफ पेडी। तो पेडी किसको बोलते हैं आपको? राइस को बोलते हैं। जो धान की फसल है वो सिर्फ 20 लाख एकड़ तक ही सीमित रहेंगे, उससे ज़्यादा ग्रो नहीं करेंगे। तो इसलिए वो किसानों को बोल रहे हैं कि आप इतनी ही पेडी उगाइए और इतनी दूसरी फसल आपको उगानी है। तो फ्रेंड्स, इसी तरह से आप करंट अफेयर की वीडियो डेली मॉर्निंग में सिक्स ओ क्लॉक पाना चाहते हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके पास बने बेल आइकन को प्रेस करें। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Former Lok Sabha MP Raja Rangappa Naik who passed away recently associated with which political party? तो जो पूर्व लोकसभा सांसद थे राजा रंगप्पा नायक, जिनका हाल ही में निधन हो गया, वो किस राजनीतिक दल से जुड़े थे? तो वो जुड़े थे जेडीएस से, यानी कि जनता दल सेकुलर से। तो फॉर्मर जो जेडीएस जनता दल सेकुलर एमपी थे, member of parliament Raja Rangappa Naik, तो उनका अभी हाल ही में देहांत हो गया इकसठ साल की आयु में, और उनका देहांत हुआ कर्नाटका की जो कैपिटल है बेंगलुरु में, और उन्होंने रिप्रेजेंट किया था रायचर कंस्टिट्यूंसी ऑफ कर्नाटका, और वो जो 1996 का जो लोकसभा इलेक्शन था उसमें वो इलेक्टेड हुए थे। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Which portal has been launched by the Union Ministry of Micro Small and Medium Enterprises to assist Indian MSMEs to march into big league as a national and global champions? तो केंद्रीय सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय ने भारतीय एमएसएमईज को राष्ट्रीय और वैश्विक चैंपियंस के रूप में बड़ी लीग में मार्च करने के लिए कौन सा पोर्टल है लॉन्च किया? तो ये जो पोर्टल लॉन्च किया है ये किया है चैंपियंस। तो आपको इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है चैंपियंस, ये याद रखना है आपको। और जो चैंपियंस पोर्टल है ये लॉन्च किया गया है Union Ministry of Micro Small and Medium Enterprises यानी कि एमएसएमई, और ये एक technology driven control cum management information system होगा। और जो चैंपियंस है उसका फुल फॉर्म क्या होगा? C for creation, H for harmonic, A for application, M for modern, P for process, I for increasing and O for output and N for nation and S for strength. तो इसकी जो फुल फॉर्म होगी वो होगी creation and harmonious application of modern process for increasing the output and national strength. और ये जो पोर्टल है एक वन स्टॉप शॉप सॉल्यूशन होगा एमएसएमई मिनिस्ट्री के लिए। और ये जो चैंपियंस है वो यूटिलाइज करेगा मॉडर्न जो आई सी टी टूल्स हैं। और आई सी टी टूल्स कौन कौन से होते हैं, जैसे कि टेलीफोन हो गया, इंटरनेट हो गया और वीडियो कॉन्फ्रेंस हो गया। और इसका जो मेन उद्देश्य है टू असिस्ट इंडियन एमएसएमई, यानी कि जो इंडियन एमएसएमई है, माइक्रो स्मॉल और मीडियम इंटरप्राइजेज है, उसकी मदद करना, और जिससे कि ये नेशनल और ग्लोबल चैंपियन बन सके। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। External affairs minister Jaishankar has attended the foreign ministers meet of Shanghai Cooperation Organisation hosted by Russia. Where is the headquarter of SCO located?
तो जो विदेश मंत्री जयशंकर ने रूस द्वारा आयोजित शंघाई सहयोग संगठन के विदेश मंत्रियों की बैठक में भाग लिया और जो एससीओ है का उसका मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका मुख्यालय जो है वो बीजिंग चाइना का जो कैपिटल है वहाँ पे स्थित है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो गया बीजिंग। और इसके बारे में डिटेल में देख लेते हैं। तो जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर है, आपको इसका नाम याद रखना है, इनका एस जयशंकर है। तो इन्होंने पार्टिसिपेट किया एक वर्चुअल कॉन्फ्रेंस में। तो वर्चुअल कॉन्फ्रेंस वो होती है जिसमें आप किसी कॉन्फ्रेंस रूम में सब इकट्ठे नहीं होते और आप वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू यानी कि वीसी के थ्रू आप एक कॉन्फ्रेंस करते हैं, तो उसको बोलते हैं वर्चुअल कॉन्फ्रेंस। तो ये फॉरेन मिनिस्टर्स की हुई थी और जिसको रसिया ने होस्ट किया था। तो ये शंघाई कॉरपोरेशन जो मेंबर स्टेट्स हैं उनकी मीटिंग थी और उन्होंने इस चीज़ पे जोर दिया कि सब कलेक्टिव एक्शन लेंगे अगेंस्ट टेररिज्म, यानी कि टेररिज्म जो आतंकवाद है उसके अगेंस्ट में सब मिल के जो है एक्शन लेंगे। और उसके अलावा जो भी चुनौतियाँ जो चैलेंज है सिक्योरिटी रिलेटेड, तो उसमें भी सब मिल के इसका कलेक्टिव कोई एक्शन सॉल्यूशन निकालेंगे। तो एससीओ जो है इसका हेडक्वार्टर है बीजिंग चाइना में और चाइना के जो प्रेसिडेंट है वो है शी जिनपिंग। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Which of the following state CM announce that the state will soon develop its own standard operating procedure for the tourist visiting the place. तो इसका मतलब हुआ निम्नलिखित में से किस राज्य के सीएम ने घोषणा की है कि राज्य जल्द ही आने वाले पर्यटकों के लिए अपने स्वयं के मानक संचालन प्रक्रिया विकसित करेगा। तो ये जो घोषणा की है ये की है गोवा गवर्नमेंट ने। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो गोवा। केरला की कैपिटल है तिरुवनंतपुरम और इन्होंने जो एसडीजी इंडेक्स थी उसमें फर्स्ट रैंक हासिल की है। और जो राजस्थान है वहाँ पे जो कोविड नाइन्टीन के लिए रैपिड टेस्ट है वो सबसे पहले राजस्थान में हुआ था और फिर जो टेस्ट वो कुछ सही रिजल्ट नहीं दे रहे थे इसलिए वापस दूसरे दिन ही बंद कर दिया गया था। उसके अलावा राजस्थान की जो कैपिटल है वो जयपुर है और गुजरात जो है उसकी कैपिटल गांधीनगर है और यहाँ के मौजूदा जो मुख्यमंत्री है वो विजय रूपानी है और यहाँ के गवर्नर है आचार्य देवव्रत। तो इसके बारे में डिटेल में देख लेते हैं। तो गोवा के जो सीएम है, गोवा के अभी जो मौजूदा मुख्यमंत्री है वो है प्रमोद सावंत। उन्होंने अनाउंस किया था ग्यारह मई 2020 को कि जो राज्य है वो जल्द ही अपना एक खुद का स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर शुरू करेगा। किसके लिए? जो टूरिस्ट है। तो टूरिस्ट अगर गोवा विजिट कर रहे हैं तो उनका अपना स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर रहेगा इसके लिए। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Name the person who has been awarded with the vice admiral G M Hiranandani memorial rolling trophy for the year 2020। तो उस व्यक्ति का नाम बताना है जिसे वर्ष 2020 के लिए vice admiral G M Hiranandani memorial rolling trophy से सम्मानित किया गया है।
तो ये सम्मानित किया गया है अक्षय कुमार। तो ये एक्टर अक्षय कुमार नहीं है, ये ल्यूटिनेंट है अक्षय कुमार। तो इसके बारे में डिटेल में देख लेते हैं। तो जो ल्यूटिनेंट कमांडर है अक्षय कुमार, और ये anti submarine warfare school of the southern naval command यानी कि एसएनसी जो कोची में स्थित है उसके लेफ्टिनेंट कमांडर है और उनको अभी सम्मानित किया गया है vice admiral G M Hiranandani memorial rolling trophy 2020 से। और ये जो ट्रॉफी है ये दी इनको वाइस एडमिरल ए के चावला, जो कि flag officer commanding in chief है, यानी कि F O C in chief है एस एन सी के। या एस एन सी का फुल फॉर्म हो गया सदर्न नवल कमांड। और ये जो अवार्ड सेरेमनी है ये कहाँ हुई थी? ये maritime warfare centre Kochi Kerala में हुई थी। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Which company unveiled India's first indigenous hot air seam sealing machine for PP kits? तो किस कंपनी ने पीपी किट के लिए भारत की पहली स्वदेशी हॉट एयर सीम सीलिंग मशीनों का अनावरण किया है? तो ये किया है मेक पावर ने। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो गया मेक पावर। तो इसके बारे में डिटेल में देख लेते हैं। तो गुजरात बेस्ड एक कंपनी है मेक पावर, और जिसने अनावरण किया है स्वदेशी hot air seam sealing machine का पीपी किट के लिए। और ये इंडिया की पहली स्वदेशी hot air seam sealing machine है और इसको यूज़ करके जो पीपी किट है उसको आधी रेट में बनाया जा सकता है, जो कि इम्पोर्टेड, जो बाहर से इम्पोर्ट करते हैं उसके बदले उसकी आधी प्राइस में जो है पीपी किट वो इंडिया में ही बना सकते हैं। और इस मशीन का जो अनावरण है वो गुजरात के जो चीफ मिनिस्टर है विजय रूपानी, उन्होंने किया था। तो फ्रेंड्स आज के Current Affairs में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आप लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। और उसके अलावा आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम ग्रुप में आपको डेली की पीडीएफ फाइल, आपको Current Affairs के वीडियो की लिंक और उसके अलावा वहाँ पे कंपटीशन के रिलेटेड क्वेश्चन भी डालते हैं और वहाँ पे क्विज भी आयोजित की जाती है, तो आप उसमें भी पार्टिसिपेट कर सकते हो। तो उसके लिए आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। So friend, thank you so much for watching and stay tuned for more updates.